प्रस्णावली 2.2 का कोशन नमबर 1 और 2 को सॉल्व कर दिया गया पिछले वाले वीडियो में आज हम तीसरा नमबर का सॉल्व करेंगे देखिए कितना नमबर का सॉल्व करेंगे 1 का 3 इसको सॉल्व करेंगे पहले क्या करेंगे कि यह x लिक लेते हैं पहले 6 x square 6 x square minus 3 minus 7 x इसको हम p x के रूपबे लिखेंगे x चर्व है तो लिखेंगे इसको हम systematic कर लेते हैं 6 x square minus 7 x minus 3 कर लेंगे ठीक है systematic कर लिए rearrange कर लिए तो देखिए अब क्या करना है कि सबसे पहले हमको इसका गुननखंड करना है तो च्छावत यहां से अचर्व पद को पहले x square के गुनांग से गुना करते तो अठारा आया अब अठारा को खंड करते हैं दूर नमा अठारा तीन से तिंतिया नौ अब देखिए इसी खंड में से जोर के हो घटा के हो क्या पुराना होता है गुना करके जो मध्पद में जोर के हो घटा के हो यह जो दोनों अंक बनेगा उसका गुननफल जो होना चाहिए कितना 18 होना चाहिए इस पर ध्यान रखना है तो इसी को देख करके कटते हैं क्या हो जाएगा देखिए 6 x square और यहां पर देखिए तीन तीया 9 9 में से दू ज तो यहां पर क्या करेंगे तीन तिया नौ तो माइनास का 9 X लेंगे अब प्लस का 2 X लेंगे तो इसमें से घटाएंगे तो माइनस का 7X आ जाएगा और माइनस 3 ऐसा करने से हुआ क्या दो दो जोरा बन गया जो की कॉमन लेने में शहर्यत होगी अब हम इसको मीटा दें जह के कैसे कैसे होगा भस में तीन चौन आ एक्स एकस भी है तो कों मन ले लेंगे 3 आपर कितना आएगा जैंज कितना माइनस क्या और यहां पर प्लस डोनों में फुर्यों आए तो समझिए कि एक चॉं inspान है यह पर कंपर कितना आ 2x-3 और यह भी जान लीजे कि दोनों कोष्ट का अगर सेम मिलना है तो समझे कि मेरा गुरंखंट से जा रहा है अब क्या करना है इस एक बार किनारे वाले को लिख देते हैं 3x-1 लिख दिये और एक बार कोष्ट वाले को लिख देना होता 2x-3 जो कि 9 class में आप लोग परह हु बहुपद एक चर कहाना कोई भी बहुपद का एक सुन्यक जीरो होता है अब देखिए px का मान निकाले इतना तो यहां पर लिख देंगे इतना लिख देंगे देखिए 3x-1 ठीक है 3x-1 इंटू 2x-3 2x-3 बराबर 0 अब क्या है इसका मतलब है कि यह 3x-1 बराबर भी 0 होग और 2x-3 बराबर भी 0 होगा चलिए उपर से कर लेते हैं लिखेंगे चुकि 3x 3x-1 बराबर 0 तो क्या हो जाएगा 3x बराबर यह प्लस का उधर जाएगा तो माइनस का आ जाएगा इसलिए x बराबर हो जाएगा माइनस 1 बाइ 3 एक तो निकला पुर्णा चुकि कितना 2x-3 है ना 2x-3 बराबर 0 फिर देखिए 2x बराबर यह बराबर कुदर जाएगा तो प्लस का जाएगा इसलिए x बराबर हो जाएगा 3 बाइ 2 इस प्रकार से आपका दो सुन्यक मिला पी एक सुन्यक यह मिला और एक सुन्यक यह मिला 3 by 2 है 3 by 2 3 by 2 है अब है क्या है कि सुन्यक तो निकाली है अब सुन्यक यह था गुनाग को कि भी संबंद तो संबंद को पहले लिख लेते हैं कि सुन्यकों का योगफल का संबंद क्या बनेगा देखिए k Fish- को एक वटत तीं जोड़ Lieutenant दो तो कितना आ जाएगा देखिए यह आपर इसका LCM हो हैगा कितना च्थे 3दुनंद च्थे दो औह और प्लस दू तिया छह तिंतिया नो यानिए कितना आ गया में से दो जाएगा तो साथ तो साथ बट्टा छो आया ये आपका एक संबंद मिला फिर देखें सुन्य को का गुनन फल देख लेते हैं सुन्य को का गुनन फल सुन्य को का गुनन फल तो माइनस एक बट्टा तीन आ गुना कितना तीन बट्टा दो तो 3.30 तो कट एगड़ा तब अब कितना होगे मायनस 1 बाइट डू यह भी आपका एक सुन्यकों का सम्भब निकला यह एक यह और एक यह तिकला है कि जोब है सुन्यकों तो था गुनागों की बीच संबंद निकाले तो इसकी सथिता की जांच भी करना की वाकई में闪ा 17 ताकिि जांच करने होती है कि सत्यता की जांच ये question प्राया परिच्छा में पूछे जाते हैं तो revise करना अनिवारे है जरूरी है सत्ता की जाँच देखे कैसे करेंगे इसके लिए लेंगे PX चर को लेंगे बहुपद को लेंगे क्या था 6 X square minus 7 X minus 3 अब इसके द्वारा हम क्या कर लेंगे A बरावर X square के गुनग को देखेंगे तो 6 आया B बरावर X के गुनग को देखेंगे minus 7 आया और C बरावर आगया minus 3 जो की अच्छ अरपद है यहां तक असफ़स्ट अब है कि जाँच करने के लिए क्या कर फॉर्मूला होता है सुन्ने को सुन्ने को का योगफल सुन्ने को का योगफल बरावर होता है minus B by A अब देखे B कितना है B कितना है minus 7 तो पहले B है ना तो minus देखेंगे आब B का मातलब minus 7 है तो लिख दिया by A का मातलब 6 तो क्या हो जाएगा अब देखें minus उपने minus plus हो जाएगा तो क्या हो जाएगा 7 by 6 ठीक है अब लिकार लेतें फिर सुन्ने को सुन्ने को का गुनन फल गुनन फल सुन्ने को का गुनन फल बरावर फॉर्मूला होता है C by A तो C कितना देखें C C है minus 3 minus 3 by A कामाद देखे 6 तो काट लेते हैं यहाँ पर 3 काई 3 तीन दूना छो बरावर क्या होगा minus 1 बटा 2 अब चेक करके देखते हैं कि सुन्ने को का योगफल minus सुन्ने को का योगफल 7 बटा 6 निकाले है यहाँ भी देखें सुन्ने को का योगफल 7 बटा 6 को निकाले है इसके बाद सुन्ने को का गवणफल minus 1 बटा 2 निकाले है सुन्ने को का गवणफल minus 1 बटा 2 निकाले जो सत्ता की जाच हो गया तो मेरा वीडियो अगर अच्छा लगता तो लाइक, शेर और सब्सक्राब किजिए ठैंक यू, टेक केर